मसूरी में देर शाम को समर हाउस मसूरी क्रीन चौक के पास एक सिलेंडर फटने से हड़कांप मच गया वहीं सिलेंडर से गुबारे फुलाने वाले 19 साल के अर्विंद कंभी रूप से घायल हो गए है अर्विंद की हालत चिंता जनक बताई जा रही है लोगों ने बताया है कि देर शाम को अर्विंद कुमार हाइडोजन सिलेंडर से गुबारे फुलाने का काम कर रहे थी कि अचाना गुबारे फुलाते समय सिलेंडर फट गया और बहुत बड़ा धमाका हुआ धमागा इतना जोरदार था कि आसपास के घरों के खिटकी और दर्वाजों के सीसे भी तूट गई पूरी घटना में अरविंद गंभी लूप से घायल हुए है घटना के सूचना मिलते ही मसूरी पुलिस 108 एम्बुलेंस मौके पर पहुंची और अरविंद को गंभीर हालत में मसूरी अपजिरा चिक तसाले ले जाया गया जहां पर प्राथमिक उपचार के वाद अरविंद की गंभीर हालत को देखते हुए हायर सेंटर रेफर किया गया है मसूरी कोतवाल गिरिशंद शर्मा ने बताया है कि देर शाम को समर हाउस के पास अचानक सिलंडर फटने से धमाका हुआ आप इन तस्वीरों में देखकर अंताजाल लगा सकते हैं कि ये धमाका कितना जोड़दार था इंडिया पोश्ट उत्तरपदेश उत्तराखंड के लिए मसूरी से सुनील सुनकर की रिपूट झाल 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 झाल